एक गिद्धों का झुंड उड़ता हुआ आसमान में बहुत दूर जा पहुंचा। तो वो देखते हैं दूर पानी के बीच में एक टापू है। वो सब पूरा का पूरा झुंड, जिसमें कि करीब करीब सारे जो giddh थे वो जवान थे, युवा थे, सब एक नया जोश था उनमें, लेकिन उनमें एक बुढ़ा giddh भी था। तो वो सभी giddh वहाँ उस टापू पे जाते हैं और टापू पे देखते हैं तो वहाँ पे विभिन्न प्रकार की मछलियाँ, कई तरह के समुद्री जीव और बहुत से कीड़े मकोड़े जो उनके खाने के लिए थे। तो giddh वहाँ पे बहुत खुश हो गए और वहीं पे वहाँ पे अपना डेरा जमा लिया। अब giddh वहाँ पे खाते मस्ती से, सुबह उठते, खाते पीते सो जाते, कहीं कहीं नहीं जाना और कोई जानवर नहीं जो कि giddh से बड़ा जानवर हो। जो शिकार करे वो giddh करे, giddh के अलावा वहाँ कोई खाने वाला ही नहीं। अब उनको गिद्धों को जो भोजन है अनायास ही मिल जाता था, अर्थात बिना किसी परिश्रम से उनको अब भोजन मिल रहा था। जहाँ चोंच डाली वहाँ पे मछली मिल गई या कोई जीव जंतु मिल गया, कीड़ा मकोड़ा मिल गया। इस प्रकार उन गिद्धों का जीवन यापन होने लगा। धीरे धीरे दस दिन, बीस दिन, महीना, दो महीने बीते तो बुढ़े giddh ने कहा, बहुत चिंतित हुआ मनी मन। वो कहा क्या उसने मनी मन बड़ा चिंतित हुआ कि यार ये क्या करें, इस प्रकार से तो ये giddh है ना, जो बच्चे हैं, ये जवान लड़के हैं, इनमें जवानी का जोश है, ये उड़ना भूल जाएंगे, शिकार करना भूल जाएंगे, अर्थात अपना जो कर्म है वो कर्म करना भूल जाएंगे और ये पर जीवी हो जाएंगे, मतलब दूसरों पे आश्रित हो जाएंगे, पराश्रित हो जाएंगे। तो उस बुढ़े giddh ने एक दिन सभी गिद्धों की सभा बुलाई और बोला, अब हम लोगों को यहाँ से उड़ जाना चाहिए, यहाँ पे बहुत कुछ खा लिया हमने, अब जहाँ पे से आए थे जिस जंगल से, उसी जंगल में वापस चलते हैं, वापस वहीं पे रोज़ लड़ाइयाँ करेंगे, अपना जीवन यापन करेंगे और नए जानवर ढूंढेंगे और उनको खाएंगे, जिस प्रकार से हम पहले करते आ रहे थे। बाकी जो सब जवान बच्चे थे, जो जवान लड़के थे या जवान giddh थे, उन्होंने मना कर दिया। अरे बोले, बुड्ढा सटिया गया है क्या, क्या बात करता है, यहाँ पे जब सब कुछ ही खाने को है, कुछ करना ही नहीं पड़ रहा है, जहाँ चोंच लगा रहे हैं, जहाँ पैर लगा रहे हैं, वहाँ पे नाखून में कुछ आ जा रहा है, चोंच में कुछ आ जा रहा है, तो अब बोलता है वहाँ जाओ, हम वहाँ क्यों जाएंगे भला, यहाँ पे किस बात का खतरा है, बुड्ढा तो सटिया गया है, हम तो नहीं जाएंगे। बुड्ढे ने उनको, giddh ने बहुत समझाया उनको कि नहीं बच्चों चलो, समय आने पे यही चीज़ काम आएगी, हम हमारे पास यही है, हमारी चोंच और हमारे जो उड़ने की क्षमता है वो हमारे काफ़ी काम आएगी। लेकिन giddh जो वहाँ पे सब कुछ फ्री में मिल रहा है, मुफ्त का चंदन घिस मेरे नंदन, तो गिद्धों ने अब जो जवान थे उन्होंने मना कर दिया कि हम तो नहीं जाएंगे, बुड्ढे तू सटिया गया है, तुझे जाना है तो तू पतली गली पकड़ के निकल ले। अब मैं जो बुड्ढा giddh था, बहुत समझाया उसने, बहुत विनती करी, अलग अलग ग्रुप में जाके बात करी, अलग अलग गिद्धों से मिला, लेकिन कोई अपनी बात से टस से मस नहीं हुआ। अब यहाँ पे वो giddh उड़ के वापस अपने जंगल की तरफ चला गया और बाकी जो सब जवान giddh थे वहीं रह गए।
इसके साथ धीरे धीरे समय बीतता है, एक महीना, दो महीना, तीन महीना, छः महीने बाद वो गिद्ध वापस वहाँ पे आता है। देखता है कि बहुत दिन हो गए, एक बार वापस बच्चों से मिल के आ जाऊँ। जो भी बुज़ुर्ग होते हैं वो हमेशा ध्यान रखते हैं अपने बच्चों का। बच्चे चाहे कैसा भी बिहेव करें, कैसा भी व्यवहार करें, लेकिन माँ बाप होते हैं या जो बड़े बुज़ुर्ग होते हैं, हमेशा ही अपने से छोटों को माफ़ करते आए हैं, उनका ख्याल रखते आए हैं। इसी बात को प्यार में, स्नेह में वो बुढ़ा गिद्ध उस टापू पे वापस जाता है तो देखता है वहाँ तो बड़ी अजीब सी स्थिति हो गई है। सारे गिद्ध मरणासन अवस्था में पड़े हैं, घायल पड़े हैं, आधे मर गए हैं, कुछ बचे हैं। तो एक जो गिद्ध था काफ़ी घायल था, उसके पास वो बुढ़ा गिद्ध पहुँचता है कि बोलता है, बेटे ये सब कैसे हो गया, तुम तो सब कुछ, यहाँ तो सब कुछ सही था। तो उस गिद्ध ने बोला जो घायल था कि आपके जाने के थोड़े दिनों बाद यहाँ पे सरकार ने एक नाव में बहुत सारे चीते ला के छोड़ दिए। शुरुआत में वो चीते आए, चीते आसपास घूमते खाते रहते, हमें कुछ नहीं कहते। लेकिन धीरे धीरे चीतों को जब पता चला कि ये कुछ नहीं करते, ये खाते रहते, सोए रहते, तो उन्होंने हम पे हमला किया। तो अब वापस जब उन्होंने हमला किया तो ना हमने कोशिश की, ना तो हम उड़ पाए, ना और हम उन पे ही अपने नाखूनों से वापस उन पे वार कर पाए। यानी कि हम जो अपना जो कोर पावर था, हमारी क्षमता थी, जो हमारी ताकत थी, उसको हम भूल चुके हैं। हम उस कंडीशन में पहुंच गए थे जहां पे हमें अपनी क्षमताओं का ध्यान ही नहीं रहा था। हमसे एक ऐसी स्थिति में पहुंच गए जहां पे केवल आनंद ही आनंद है, लेकिन हम कष्ट झेलने को तैयार नहीं थे या अपनी क्षमताओं का उपयोग करने के लिए हम तैयार नहीं थे। तो उन चीतों ने हम पे हमला किया, एक एक करके हमारा शिकार कर दिया, क्योंकि ना हम तो हमला कर पा रहे थे जवाबी और ना ही हम उड़ने की स्थिति में थे, क्योंकि हम उड़ना भूल गए थे। तो दोस्तों, आज की थी ये गिद्ध की कहानी। ये जो बुढ़ा गिद्ध है ये क्या सिखाता है? कभी भी अपने कंफर्ट जोन में मत रहो, हमेशा अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलो और दुनिया को देखो। दुनिया बहुत आगे है। आप नए नए चैलेंज लेने के लिए रेडी रहो, चाहे कार्य क्षेत्र में हो, परिवार में हो या सामाजिक जीवन में हो, किसी भी पहलू जीवन का हो, वहाँ कंफर्ट जोन से बाहर निकलो। एक प्रकार की बनाया हुआ आभा वातावरण आपका है, कुएं का मेंढक मत बनो, बाहर निकलो, देखो दुनिया बहुत बड़ी है, नए नए चैलेंजेस हैं, उनको जियो, तभी आप समय आने पर खुद का सर्वाइव कर सकते हो, परिवार की रक्षा कर सकते हो, अर्थात देश की सेवा कर सकते हो या समाज की रक्षा कर सकते हो। तो आज की ये गिद्ध की कहानी हमें बहुत कुछ सिखाती है, किस प्रकार से हमें अपने कंफर्ट जोन से बाहर रह के हमेशा नया सोचना चाहिए, नए विचार करना चाहिए, तभी तरक्की के जीवन में प्रगति के नए मार्ग खुलेंगे। तो ये गिद्ध की कहानी कैसी लगी आप ज़रूर बताएं। जय श्री कृष्ण।